नमस्कार दोस्तों, technology smartphone चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में यूपी गवर्नमेंट द्वारा एमएससी, एमकॉम, बीकॉम या टेक्निकल कोर्स करने वाले स्टूडेंट को फ्री में दिए गए टैबलेट का अनबॉक्सिंग और उसका रिव्यू करेंगे। इसमें से कुछ स्टूडेंट को लावा का टैबलेट मिला है, कुछ स्टूडेंट को सैमसंग का टैब मिला है। इसमें हम लावा के टैबलेट का अनबॉक्सिंग और उसका रिव्यू करेंगे और उसके प्रो और कॉन्स के बारे में आप लोगों को बताएंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले पीछे कुछ मेंशन किया गया है, इस पर देख लेते हैं। यहाँ पे 8 इंच का जो है आईपीएस डिस्प्ले दिया गया है, मेटल बॉडी के साथ आता है। इसमें इक्यावन सौ एम एच की बैटरी दिया गया है। इसमें टू जी बी रैम और thirty two G B internal storage दिया गया है और इस पर दो सौ छप्पन जी बी तक एस डी कार्ड लगा सकते हैं। दो गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर और dual SIM support four G VoLTE दिया गया है। इसमें एक साथ दो फोर जी सिम यूज़ कर सकते हैं और इसमें प्राइस नहीं दिया गया है। अब बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं क्या है अंदर। यहाँ सबसे ऊपर जो दिया गया है टैबलेट, इसको साइड में रखते हैं और देखते हैं बॉक्स में क्या क्या दिया गया है। इसके बॉक्स में टाइप सी केबल दिया गया है, चार्जर दिया गया है, इसमें एक बेसिक एयरफोन दिया गया है और इसमें एक इजेक्टिव पिन टूल दिया गया है सिम निकालने के लिए। अब इस टैबलेट के फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो इसके राइट साइड में पावर बटन दिया गया है और ठीक उसके ऊपर वॉल्यूम प्लस और वॉल्यूम माइनस की दिया गया है और ठीक उसके ऊपर 3.5 पॉइंट फाइव एम एम ऑडियो जैक दिया गया है। ऊपर की बात करें तो चार्जिंग के लिए टाइप सी पोर्ट दिया गया है और इसके साइड में सिम स्लॉट दिया गया है। या एक हाइब्रिड सिम स्लॉट है, यानी कि एक साथ दो सिम या एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। लेफ्ट साइड की बात करें तो इसमें कुछ नहीं दिया गया है। अब इसके नीचे की तरफ देखते हैं तो इसमें स्पीकर ग्रिल दिया गया है। एक साइड में ऊपर की तरफ 8 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, उसके साथ में एलईडी फ्लैश दिया गया है। इसका बैक पैनल मेटल का दिया गया है, जिससे बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। अब इसके फ्रंट साइड में 8 इंच का I S D I P S display, जिसका रेजुलेशन 800 मल्टीप्लाई 1280 पिक्सल और पिक्सल डेंसिटी 189 पी पी आई है। इसके ऊपर की तरफ 5 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियो आप सबके लिए हम लाते रहते हैं। आप टैबलेट को ऑन करते हैं तो ऑन होने में लगभग 10 से 15 सेकंड लग जाते हैं। यहाँ पे कुछ लिखा हुआ आ रहा है। एक टैबलेट ऑन हो गया है। अब इसके सेटिंग में चलते हैं और देखते हैं इसके अबाउट फ़ोन को। इसका मॉडल नेम है T eighty one N U P. इसमें two gigahertz quad core processor दिया गया है, टू जी बी का रैम है, थर्टी टू जी बी का इंटरनल स्टोरेज है। एंड्रॉयड 11 पर रन करता है।
अब इसका वॉलपेपर देखते हैं यहाँ चेंज होता है या नहीं। यहाँ चेंज किए, इसका वॉलपेपर चेंज हो रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें आप यूट्यूब भी चला सकते हैं, यूट्यूब भी ओपन हो जाएगा, फेसबुक भी चला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें आप गेमिंग नहीं कर सकते हैं। इसकी ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है, जिससे डे लाइट में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब इसके कैमरे से कुछ इमेज हमने क्लिक किए हैं। कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं है, इससे इमेजेस फट जाते हैं। अब डिस्प्ले की व्यू एंगल देखते हैं कैसा दिखाई देता है। आप किसी भी एंगल से देख रहे हैं तो डिस्प्ले क्वालिटी ठीक ठाक दिखाई दे रहा है। डिस्प्ले एक एवरेज डिस्प्ले दिया गया है। इसमें इक्यावन सौ एम एच की बैटरी दिया गया है, जो लगभग पाँच छः घंटे का बैटरी बैकअप दे देता है। इस टैब को हैवी यूज में नहीं ले सकते हैं, यह सिर्फ नॉर्मल यूज के लिए है। डे टू डे लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इस टैब में गेमिंग नहीं कर सकते हैं। इसमें जो स्पीकर दिया गया मोनो स्पीकर है, जो एक बेसिक क्वालिटी का है। अब इस टैबलेट के प्रोज की बात करें तो इसमें इक्यावन सौ एम एच की बैटरी दिया गया है, जिससे कंटिन्यू यूज़ करने पर लगभग पाँच से छः घंटे का बैटरी बैकअप दे देता है। इस टैबलेट में three point five M M audio jack दिया गया है और चार्जिंग के लिए टाइप सी पोर्ट दिया गया है, जो बहुत अच्छी बात है। अब इस टैबलेट के कॉन्स की बात करें तो इसमें एवरेज डिस्प्ले दिया गया है। कैमरा तो बहुत ही ख़राब दिया गया है, इमेज जरा से भी जूम करने पर फट जाता है। देखने में यह मॉडल पुराना लगता है, इसमें बेजल बहुत ज़्यादा है। इस टैबलेट में सिर्फ एजुकेशन का काम कर सकते हैं, यूट्यूब चला सकते हैं, फेसबुक, Instagram यूज़ कर सकते हैं। यह एक नॉर्मल यूज़ के लिए है। अभी हमने लावा के टैबलेट का अनबॉक्सिंग और इसका रिव्यू किया और इसके प्रो और कॉन्स के बारे में बताया। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो technology smartphone चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके।